Subscribe Intellectual Indies and press the bell icon and never miss any update.
क्या आप में से कभी किसी के साथ ऐसा हुआ है कि मेरे साथ ये चीज पहले भी हो चुकी है? आप पहले से अनुमान लगाने लगते हैं कि भाई आने वाले टाइम में मेरे साथ ऐसा हो सकता है, मैं इस घर में पहले कभी आया था, या मैं इस आंटी से पहले मिल चुका हूं, या फिर मेरे साथ कुछ ऐसा होने वाला है। तो देखते रहिए इस video को। इस video में हम समझेंगे alternate टाइम reality का concept. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sahil Khanna और आप देख रहे हैं Intellectual Indies. ये कहानी शुरू होती है आपके जन्म से। मान के चलते हैं आप इस टाइम पे पैदा हुए थे, ये जो डॉट है। अब आप लड़के हैं या लड़की है, इसकी दो पॉसिबिलिटी है, एक और दो। ये मान के चलते हैं आप ये लड़के पैदा हुए हैं और ये मान के चलते हैं आप लड़की पैदा हुए हैं। अगर आप लड़के पैदा होते हैं तो आपकी दो तीन अलग-अलग पॉसिबिलिटीज खुल जाती है, और अगर आप लड़की पैदा होते हैं तो आपकी अलग-अलग पॉसिबिलिटीज खुल जाती है। अब मानते हैं ऐसे ऐसे आपके बहुत सारे डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होते हैं, आपकी लाइफ चलती जाती है, चलती जाती है, चलती जाती है। यहां पे आप सोचते हैं कि भाई मुझे टेंथ क्लास में क्या चाहिए, मेरे को कॉमर्स लेनी है, मेरे को साइंस लेनी है, या फिर मुझे आर्ट्स लेनी है। तो यहां पे आपकी तीन चॉइसेस आ जाती है, कॉमर्स, आर्ट्स एंड साइंस। अगर आप लड़की है तो यहां पे मान के चलते हैं फिर से आपकी वही तीन चॉइसेस है, कॉमर्स, आर्ट्स एंड साइंस। अब क्या होता है, अब यहां पे आर्ट्स आपने ली मान के चलिए, यहां पे भी आपकी तीन पॉसिबिलिटीज आ जाती है, या फिर चार पॉसिबिलिटीज आ जाती है, या फिर इन्फिनाइट पॉसिबिलिटीज आ जाती है, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे आपने आर्ट्स ली, अब आप ग्राफिक डिजाइनर भी बन सकते हैं, आप कोई और टाइप के डिजाइनर भी बन सकते हैं, आप टीचर भी बन सकते हैं, या फिर आप एक्स वाई जेड कुछ भी बन सकते हैं। यहां पे भी सेम पॉसिबिलिटीज आपके साथ, अगर आपने आर्ट्स ली, ऐसे करते करते इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज है किसी भी चीज को होने की। तो Alternate reality का concept कहता है अगर आप पैदा हुए थे, आप लड़की है या लड़का है, इसके ऊपर एक एक दुनिया बनी हुई है। एक दुनिया जहां पे आप लड़के हैं और एक दुनिया जहां पे आप लड़की है। एक दुनिया ऐसी भी है जहां पे आपने आर्ट्स ली है, एक दुनिया ऐसी है जहां पे आपने साइंस ली है। ऐसे करते करते इनफाइनाइट दुनिया है जहां पे बहुत सारी चीजें हो रही है। तो क्या कभी ऐसा भी हो सकता है कि मान के चलिए यहां पे किसी रियलिटी के अंदर आपने कुछ किया हो और वो यहां पे सेम कंडीशन आप एक्सपीरियंस कर रहे हैं, आपकी ये जो आपस की दोनों टाइमलाइन होती है आपस में जुड़ जाती है, तो आपको ऐसा लगता है कि ये चीज आपने पहले कभी की है क्योंकि ये वाली चीज पास में हो चुकी है। तो उसी टाइम आता है Déjà vu. यहां पे एक और concept आता है, जैसे कि मान के चलते हैं ये दुनिया की टाइमलाइन है, यहां पे दुनिया बनी थी और यहां पे दुनिया खत्म हुई थी या होगी आपके हिसाब से। तो वो चीज कहती है कि ये चीजें पहले भी हो चुकी है। तो ये चीज जो है ये इनफाइनाइट लूप के अंदर है। मतलब अगर आप अभी इस टाइम पे है दुनिया खत्म होने के, मान के चलिए, मैं मान के चल रहा हूं, आप ये मत कहना कि भाई मैं यहां पे स्टैंड करता है या हमारी दुनिया खत्म होने वाली है मैं यहां पे स्टैंड करता हूं। तो वो थ्योरी कहती है अगर आप यहां पे है तो जब ये दोबारा से लूप रिपीट होगा तब आप फिर से यहां पे होंगे।
अब हो सकता है कि आपकी ये जो रियलिटी है एक टाइम ये हो और एक टाइम आपकी रियलिटी ये वाली हो, एक टाइम आपकी रियलिटी ये वाली हो। तो यहां पे भी दूसरा कंसेप्ट आता है Alternate reality का। मानता हूं टॉपिक थोड़ा साइंटिफिक हो गया, अगर आप ध्यान से इस चीज को समझेंगे तो आप आराम से समझ पाएंगे। अब ये मैटर नहीं करता आप इस रियलिटी से है उस रियलिटी से है, पर आप इस टॉपिक को समझ सकते हैं अगर आप ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। तो कल को कभी आपसे कोई पूछ ले कि भाई Déjà vu होता क्या है, ये चीज मैंने पहले से एक्सपीरियंस करी है, या आपके साथ खुद का Déjà vu हो, तो आप समझ लेना है क्यों हो रहा है। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ ये टॉपिक खत्म करते हैं। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई दिक्कत है तो नीचे कमेंट में बताइए। अगर उससे भी ज्यादा कोई दिक्कत है, कमेंट में सॉल्व नहीं हो रही है, तो Facebook पे आप मुझसे डायरेक्ट मैसेज करके पूछिए। और हमारे जितने सोशल नेटवर्क है उसको Subscribe कीजिए, लाइक करिए और Share कीजिए। अब हम कल मिलेंगे। बाय, गुड नाइट, शब्बा खैर।